इंदौर से चलाई जाने वाली हमसफर एक्सप्रेस का रास्ता साफ हो गया है। 12 मई को लोकसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन शाम 6 बजे ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर जगन्नाथपुरी के लिए रवाना करेंगी। इस ट्रेन में दो पावर मेन के साथ कुल 22 कोच रहेंगे। इसे आइलैंड प्लेटफॉर्म 5 और 6 से चलाया जाएगा। Hamasafar एक्सप्रेस के चलाए जाने का समय नजदीक आ रहा है। अंतिम समय में अब रेल प्रशासन ने घोषणा की है कि 12 मई को शाम 6 बजे इंदौर से जगन्नाथपुरी के लिए पहली हमसफर एक्सप्रेस चलाई जाएगी। यह पूरी तरह ऐसी होगी। इसमें दो पावर when के साथ कुल 22 कोच रहेंगे। इसे आइलैंड प्लेटफॉर्म से चलाया जाएगा। उद्घाटन के दौरान हैदराबाद के लिए चलाई जाने वाली हमसफर एक्सप्रेस की भी आधिकारिक घोषणा कर दी जाएगी। रेल प्रशासन 12 मई को इंदौर में आयोजित किए जाने वाले उद्घाटन समारोह की तैयारियों में जुटा हुआ है। ट्रेन को इंदौर, भोपाल, नागपुर के रास्ते जगन्नाथपुरी तक चलाया जाएगा। इंदौर के सांसद और लोकसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन इस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर जगन्नाथपुरी के लिए रवाना करेंगी। ट्रेन के हर कोच में छह सीसीटीवी कैमरे लगे हैं। इनमें से चार कैमरे को उसके दोनों दरवाजों पर, दो कैमरे कोच के अंदर हैं। यात्रियों के साथ ट्रेन में संदेहास्पद गतिविधियों पर नजर रखी जा सकेगी। जीपीएस सिस्टम भी रहेगा। इससे हर समय ट्रेन की लोकेशन ट्रेस की जा सकेगी। बहरहाल इस ट्रेन के शुरू होने से जगन्नाथपुरी की यात्रा करने वालों को राहत मिलेगी। पहले जगन्नाथपुरी जाने के लिए भोपाल और उज्जैन से ट्रेन बदलनी पड़ती थी।